Welcome back bhailog, आपका स्वागत है हमारे इस छोटे से वीडियो में। तो गाइस आज के इस वीडियो में boya by-m1 mic मेरे पास अवेलेबल है, तो आज के इस वीडियो में इसे करेंगे अनबॉक्स, आपको बताएंगे Unboxing का full review. इस वीडियो में क्या भरा पड़ा है इस बॉक्स में वो भी बताएंगे, और कैसा इसका कुछ फीचर्स है इसी boya by-m1 mic का वो भी आपके सामने बताएंगे, और सारे कुछ टेस्ट करेंगे, साउंड टेस्ट वगैरह सब चीज करेंगे, आपको दिखाएंगे क्या आपको इस mic को परचेज करना चाहिए या नहीं। अगर परचेज करना है तो purchase Link भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप review पूरा देख लो। दोस्तों चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। ये रहा हमारा बॉक्स, अब हम इसे करते हैं अनबॉक्स। तो चलिए करते हैं इसे अनबॉक्स।
तो दोस्तों ये रहा हमारा boya by-m1 mic का बॉक्स, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। राजू भाई चाकू देना, चाकू मिल चुका है। मैं सारे सील को करता हूँ कट। दोस्तों फ्लिपकार्ट का पैकिंग इस mic के लिए कुछ इस प्रकार का है, और इस बॉक्स को ओपन करते ही हमें एक रसीद देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप भी फ्लिपकार्ट से मंगाते हैं तो कुछ इस प्रकार का ही रसीद आपको भी देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी फिलहाल हमें उसके बाद mic का बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है, तो हम लोग इसे निकालते हैं बाहर। दोस्तों ये रहा हमारा boya by-m1 mic का बॉक्स, जो कि काफ़ी तगड़ा देखने में सामने से ही लग रहा है। सामने में हमें इस mic का इमेज देखने के लिए मिल जाता है। एंड सेकंड इस mic का एक लेडीज यूज़ कर रही है, उसका भी हमें यहाँ पे इमेज देखने के लिए मिल जाता है। साइड में बाकी mic का मॉडल लिखा हुआ है कुछ डिटेल्स में, और पीछे के साइड है कुछ स्पेसिफिकेशन डिटेल्स इसी mic के। और इस mic के फीचर्स में बताया गया है पीछे के साइड ही कि इस mic का यूज आप DSLR, audio recorder, ETC, P, PC काफ़ी सारे चीज़ों में कर सकते हैं। और पीछे के साइड कुछ क्यूआर कोड्स वगैरह है, और दूसरी साइड भी हमें यहाँ पे mic का मॉडल देखने के लिए मिल जाता है, और ये भी लिखा हुआ कहाँ कहाँ यूज़ होगा। बाकी हमें ऊपर कुछ ऐसा ही देखने के लिए मिलता है, नीचे कुछ एक्स क्यू कोड तरह से लिखा हुआ है। बाकी फिलहाल आप करते हैं बॉक्स को ओपन। यहाँ पे कुछ इस प्रकार का पैक है इस बॉक्स का, आप देख लो दोस्तों। अगर फर्स्ट टाइम मंगाओ तो आप देख लो कुछ इसी प्रकार से अपना भी बॉक्स ओपन करना, वरना फाड़ फूड़ मत देना क्योंकि ये नाजुक है, फट सकता है। तो बॉक्स में हमें सबसे पहले एक ये पोच देखने के लिए मिल जाता है, और हमें यहाँ पे कुछ पेपर्स वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं इसी बॉक्स में। तो फिलहाल बॉक्स को रखते हैं साइड में। सबसे पहले हमें मिल जाता है एक किताब, जो कि आपको बताएगा इस mic को यूज़ करने का। और यहाँ पे हमें एक दूसरा मिल जाता है वारंटी कार्ड, तो यहाँ पे मैं इसे भी रखता हूँ साइड में। दोस्तों कुछ इस प्रकार का पॉच में हमारा mic आता है, काफ़ी मस्त वाला पॉच है। तो फिलहाल हम लोग अपने mic को निकालते हैं बाहर। बाकी हमारा पॉच हो चुका है खाली।
पाउच में हमें कुछ यही सब देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले हमें एक स्टिकर देखने के लिए मिल जाता है boya की तरफ से। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे एक जेल का गोली वगैरह देखने के लिए मिल जाता है, तो फिलहाल इसे रखते हैं साइड में। उसके बाद हमें एक पाउच देखने के लिए मिल जाता है जिसमें काफ़ी सारे चीज़ें हमें अंदर देखने के लिए मिल जाता है, तो फिलहाल हम लोग इसे करते हैं ओपन। पाउच को ओपन करते हैं, सबसे पहले हमें क्वार्टर इंच का एक अडेप्टर देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया बात है, एम्पलीफायर में भी यूज कर सकते हैं। और उसके बाद हमें एक बैटरी देखने के लिए मिल जाता है L R forty four. Battery life की बात की जाए तो छः से सात मंथ की बैटरी लाइफ है, जो कि बढ़िया बात है। और हमें एक क्लिप देखने के लिए मिल जाता है जो कि mic को अटैच करेगा एंड शर्ट में लगाने में मदद करेगा। उसके बाद हमें एक फोम वाला विटनेस स्क्रीन देखने के लिए मिल जाता है जो कि आपको एक्स्ट्रा नॉइस को कवर करेगा, जो कि हवा वगैरह को ये रोकेगा। काफ़ी बढ़िया सा ये फोम भी है। बाकी यहाँ पे ओवरलुक हमारा ये जो मेन mic है आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम सा है। बाकी हमें एक वायर देखने के लिए मिल जाता है छोटा सा। उसके बाद ये हमारा मेन जो कि mic का कंट्रोलर है, आप जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। अगर स्मार्टफोन में यूज कर रहे हैं तो नीचे रखेंगे, कैमरा में यूज कर रहे हैं तो ऊपर रखेंगे। और यहाँ पे एक क्लिप देखने के लिए मिल जाता है जो कि आप बेल्ट वगैरह में लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। बाकी वायर की बात की जाए एक्स्ट्रा तो यहाँ पे हमें दो मीटर का काफ़ी लंबा वायर देखने के लिए मिल जाता है। आप देख सकते हैं जैसा कि स्क्रीन पे इमरजेंसी पे आप इसे टांगना का भी यूज कर सकते हैं। सॉरी, इसका यूज मत करना, ये मैं मजाक कर रहा हूँ दोस्तों। काफ़ी बढ़िया सा वायर हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का एग्जैक्ट हमें देखने के लिए मिल जाता है।
और
ओवरलुक बात की जाए इस mic की तो काफ़ी प्रीमियम है, काफ़ी अच्छी है।
तो दोस्तों ये रहा कुछ हमारा boya का mic बिल्कुल सेट तैयार हो चुका है। यहाँ पे मैंने ये सारा कुछ जो भी मुझे आइटम मिला था इसमें मैंने सारा अटैच कर दिया। यहाँ पे मैंने बैटरी को भी लगा लिया और यहाँ पे मैंने अपने फ़ोन को भी लगा लिया जो कि नॉइज को प्रोटेक्ट करेगा, एक्स्ट्रा नॉइज नहीं जाने देगा। और ये क्लिप को भी लगा लिया जो कि शर्ट में लगाया जाता है। तो फिलहाल हमारा mic हो चुका है बिल्कुल सेट तैयार। अब मैं करता हूँ इसका यूज, आपको दिखाता हूँ कुछ डेमो टेस्ट कैसा है इस mic का क्वालिटी और फुल डिटेल्स में इसी mic के बारे में भी बात करेंगे। ये चलते हैं आपको बताते हैं इसका साउंड क्वालिटी और इसके क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों जो अभी आप साउंड सुन रहे हैं, जो आवाज़ सुन रहे हैं, ये बिना mic का है। तो आपको कैसा लग रहा है ये आवाज़ मुझे कमेंट ज़रूर कर देना। तो अब मैं लगाता हूँ अपने mic को और सुनाता हूँ किस तरह का फिर आवाज़ कितना चेंजिंग आ जाता है कुछ इसी mic की मदद से यूट्यूबर्स के लिए खास। दोस्तों जो अभी आप आवाज़ सुन रहे हैं ये इसी mic का है, boya by-m1 mic का। तो आपको कैसा लगा ये साउंड क्वालिटी और पिछले आपको इसी साउंड से पता लग गया होगा किस तरह का ये mic, काफ़ी सही mic है यूट्यूबर्स के लिए खास। तो आप में से जो भी यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं वह यह वीडियो देख रहे हैं, उनके पास कोई mic नहीं है तो आप इस mic का यूज कर सकते हैं, boya by-m1 mic का। काफ़ी मस्त mic है दोस्तों।
आपको साउंड से ही पता लग गया होगा, डेमो टेस्ट वगैरह मैं दिखा दिया। अब मैं इस mic को निकालता हूँ बाहर। हेलो हेलो, जी हाँ गाइस, तो आप सुन रहे हैं इसी boya वन mic का साउंड जो कि काफ़ी नज़दीक लाने के बाद तो आपने देखा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक और बात, एक्स्ट्रा साउंड जो भी बाहर का कोई भी नॉइज़ आपको यहाँ पे नहीं सुनने के लिए मिल रहा होगा, जो कि काफ़ी मस्त बात है इसी boya by-m1 mic का। तो आप में से कोई भी एक यूट्यूबर है तो इसे परचेज ज़रूर कर लेना, जिससे आपका वीडियो का और भी क्वालिटी इन्हेंस हो जाएगा और भी मस्त क्वालिटी हो जाएगा ऑडियो का, तो नंबर वन हो जाएगा। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आपको ये mic मुझे कमेंट ज़रूर कर देना। मुझे काफ़ी मस्त लगा, इसीलिए मैंने ये ऑर्डर भी किया था, मंगाया। तो मैंने सोचा क्यों ना आप सभी को भी बता दिया जाए इसी mic के बारे में, जिन्हें नहीं पता है। काफ़ी बढ़िया mic है यूट्यूबर के लिए, एक क्रिएटर के लिए boya by-m1 mic. तो दोस्तों बस वीडियो पसंद आया तो वीडियो कर दीजिएगा शेयर, ताकि हर लोगों को भी पता चले इसी boya by-m1 mic के बारे में, और वो नहीं लिए हुए हैं तो इसे जल्द से जल्द परचेज करें। तो बस
तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात, इस दुनिया में हर चीज़ का डुप्लीकेट आ चुका है, तो इस mic का भी डुप्लीकेट आप मत बाय कर लेना। आप देख लीजिए दोस्तों, आप जो मीनिंग देख रहे हैं कैमरा ऑफ स्मार्टफोन, एकदम कितना छोटा छोटा लिखा हुआ, आप भी इस बात को ध्यान रखना। और ये जो अप डाउन वाला बटन है, आप देखना काफ़ी सॉफ्ट होना चाहिए, यही आपका ओरिजिनल का पहचान है। अगर डुप्लीकेट रहेगा तो अप डाउन करने में काफ़ी दिक्कत होगा और काफ़ी हार्ड रहेगा। तो सबसे मेन पॉइंट यही है।
और purchase Link भी डिस्क्रिप्शन में है, तो जाके परचेज कर सकते हो। काफी मस्त mic है boya by-m1 mic. दोस्तों बस वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।